Hello friends, welcome to my YouTube channel apprenticeship tech two zero. आज मैं आपको बताऊंगा कि एन एफ आई आर जो कि National Federation of India Railway Man है, इनके और जो कि हम लोग के रेलवे मिनिस्ट्री का जो है जनरल सेक्रेटरी है, उनके बीच क्या डिस्कशन हुआ हम लोग के अप्रेंटिसशिप के बारे में और क्या परमानेंट के विषय में क्या बात हुई है। तो यहाँ पे ये जो नोटिस निकली है, ये यहाँ पे देख सकते हैं, ये जो मीटिंग हुई ये है बारह बारह दो हज़ार बीस को हुआ, मतलब करेंटली ये अभी मीटिंग निकल के आ रही है। तो आप इसमें देख सकते हो पाँच नंबर में आपका अप्रेंटिस के विषय में क्या बोला गया है। Induction of course completed act apprenticeship in railway N F I R retires retires the 20% vacancies reserved in pay 1 uh, for course completed act apprenticeship should be uh, got filled by the GM general manager, जो कि पहले जीएम के थ्रू ही होता था, जिससे आसानी से जॉब लग जाती थी, वो उसी तरह विदाउट एग्जाम इन्होंने अपना रखा। लेकिन यहाँ पे जो जनरल सेक्रेटरी है, इन्होंने क्या रिस्पॉन्ड किया, देखिए, responding to me to we discuss on each subject the C R B has assured, मतलब उनको बोला गया है कि S C see that railway board takes quick action for resolving the issue, मतलब रेलवे बोर्ड जो है बहुत ही जल्दी एक्शन इस पर लेगा और इस इशू को ख़त्म करेगी। मतलब जीएम कोटा जो कि पहले 2014 से पहले जो जीएम कोटे के तहत भर्ती होती थी उसी तरह भर्ती होगी। और इस पे अभी मीटिंग चल ही रही है और इसमें यदि एश्योरेंस मिलता है तो इसी टाइप का एक नोटिस फिर से इशू होगी और उसमें आपको श्योर किया जाएगा। धन्यवाद। यदि कोई क्वेश्चन हो या क्वेरी हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you.